नमस्कार साथियों आज रिकॉर्डिंग का एक अलग तरीका मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे अपने फ्लूट को आप वीडियो में डारेक्ट अपना इंपुट दे सकते हो माइक्रोफोन के प्रूट आज मैं फॉर्म पर आयो वहां भी खाना आना पकरा एदर और इस बीच म हारा का लोए यह स्पीकर है अगय उनक्ति कि बीचे मैंने अपना माइक्रोफों कि आपले कुलिया है। इसमें और आइपेड का तो कि रिदम मेरी आइपेड करता हूं मैं आइपेड की इसमें इन्पूट हो चुका है बॉस की स्पीकर में बॉस का मॉडल है स्वन प्रो और इसका जो आउट है वो मैंने डाल दिया एस सैंसंग के एंड्राइट फोन में इस आई रिक के माध्यम से जो मैंने कल एक दूसरे वीडियो में भी दिखाया था आई रिक के माध्यम से इसमें इन्पूट हा चुका है यह माइक्रोफून की अवाज सीधे इसमें रिकॉर्ड हो रही है एक जाना भी बजा के दिखाता हूं मैं आपको हुआ आई आइज अच उदर खाना भी चलाते रहिए आप बहुत याने जल जुलाने जायर आइज यह तो आइए तो आइए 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 कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है तो देखा आपने कैसे स्टूडियो कॉलिटी रिकॉर्डिंग फार्म हॉस पर बैटके हो रही है और इस स्पिकर की कास बाद यह भी है इसमें एलक्टिसिटी नहीं जाहिए होती एक बार चार्ज कर लो तो दस घंटे तक बैटरी बैकप देता है इसका इन विल्ट बैटरी है तो अभी मेरे सैमसंग के इस फोन में आयरिक के माध्यान से डारेक्ट साउंड जा रहा है अगर मैं ऐसे बोलूँगा आफ दा माइक बोलूँगा तो आवाज नहीं आएगी क्या आपको मेरी आवाज आ रही है जो रर आ रही है साथ में रिवर्ब भी आ रहा है जो की एस वन प्रो बोस के स्पीकर का एलिवर्ब है और आई पैड हमने इसमें साथ में जोड़ा हुआ है तो ऐसे अपनी जंदिकी को एंजॉए किजिए कहीं भी लेकर चाहिए साज ही कुछ ऐसा है बांसुरी वेरी हैंडी लाइट वेट और इस पर किसी भी तरह का मीजिक बजाए जा सकता है अच्छे गैजेट्स तो आप रखिए लेकिन साथ में रेक्टीज भी खूप कीजिए क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रोनिक गैजेट्स से बांसुरी नहीं बजेगी रियाज करने से बांसुरी बजेगी लेकिन रियाज किया है और गैजेट्स नहीं है तो क्वालिटी नहीं आ technology का उप्योग करते वे आपका जीवन संगीत के सुरों से आनंद मैं हो जाए इसी शुपकामना के साथ मैं बलजिंदर सिंग बलु फ्लूट आपसे इजाज़क लेता हूं साथ में धन्यवाद देता हूं सेज़दीब सिंग जी जो की वीडियो बना रहे हैं उन्हें जो की मेरे मित्र हैं अमेरिका से आया है भी हॉलिवूड फिल्म स्कुल में पढ़ते हैं मित्र के साथ साथ एक इतफाग ये भी है कि वो मेरे बेटे भी हैं और साहत में मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं बह Thank you so much. Enjoy your musical life.